Mi 11X and Poco F3 के लिए जो है न्यू बिल्ड आया हुआ है CrDroid 10.8 का, बट ये जो है अनऑफिशियल है, कस्टम बिल्ड है जैसे कि आया हुआ है अभी। तो यहाँ पे CrDroid official का अगर आप कहोगे तो एक रिव्यू अलग से मैं उसका करूँगा, क्योंकि उसका रिव्यू 10.5 का किया था, काफ़ी टाइम हो गया। लेकिन अभी जो है यहाँ पे 10.8 का जो है CrDroid Custom जो आता है उसका करने वाला, और यहाँ पे क्या कुछ मिलता है, किस तरीके का है, क्योंकि काफ़ी सारी सेटिंग सिमिलर से रहेगी तो उतना ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाऊँगा, क्योंकि ऑलरेडी CrDroid official का रिव्यू करके रखा हूँ, जो कि आपको चैनल पे मिल जाएंगे काफ़ी सारे। तो यहाँ पे जो है थोड़ा सा कुछ अगर चेंज हो तो उनके बारे में बात करेंगे, परफॉर्मेंस या बैटरी बैकअप के बारे में कैसा रहेगा इसके अंदर, उन सब के बारे में। तो वीडियो में लास्ट तक बनी रहेगा। जैसा कि CrDroid 10.8 का जो कस्टम बिल्ड है ये, और अनऑफिशियल Android 14 बिल्ड है, सिक्योरिटी पैच अपडेटेड है सितंबर 2024 का, वेंडर भी सितंबर 2024 का ही है। कर्नल 4.19 बेस जो है यहाँ पे नो कर्नल मिलता है इसके अंदर में। और एक चीज़ है, एनिमेशन के मामले में काफ़ी अच्छा और काफ़ी स्मूथ आपको मिल जाता है, 60 हर्ट्ज़ में अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ। हालांकि टाइल्स सिमिलर ही सेम ही हैं जो ऑफिशियल में तो वही सेम आपको यहाँ पे भी मिलेंगे, कुछ न्यू ऐड टाइल्स में नहीं हुआ है। और स्क्रीन रिकॉर्डिंग की भी सेटिंग सेम ही है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग से आपको थोड़ा लैग करता है भी तो नहीं, लेकिन हल्का सा लाइट सा लैग देखने को मिलता है। और वॉल्यूम पैनल एक्सपेंड होता है आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं। ऐप ओपनिंग एनिमेशन भी आपको 60 हर्ट्ज़ पे स्मूथ मिलेंगे, तो यहाँ पे भी दिक्कत नहीं, एनिमेशन आपको अच्छे इसके अंदर मिल जाते हैं, तो इसमें प्रॉब्लम नहीं है। बाकी अगर हम यहाँ पे बात करते हैं प्ले स्टोर के बारे में, तो इसका जो प्ले स्टोर है नॉट सर्टिफाइड आता है बाय डिफ़ॉल्ट, बट इसको मैं सर्टिफाइड किया हूँ और कैसे करना है सर्टिफाइड उसके बारे में भी यहाँ पे थोड़ा सा मैं बता देता हूँ आपको, ताकि काफ़ी लोगों को नहीं पता होता, तो यहाँ पे प्रॉब्लम ना हो, उनको आराम से सर्टिफाइड कर पाएँ। तो सिंपली जो है एक फ़ाइल है जो कि मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, तो उसको उस पर क्लिक करोगे तो टेलीग्राम भी इंस्टॉल करके रखना। तो ये फाइल है जो कि टेलीग्राम पे रहेगा, तो वहाँ से आप आराम से डाउनलोड कर पाओगे, तो इसको आप डाउनलोड कर लेना। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको सेटिंग में जाना है, जो कि अभी मैं आपको यहाँ पे चल के दिखा देता हूँ करना क्या है। तो इसको डाउनलोड करना है एंड सेटिंग में जाना, सेटिंग में जाने के बाद CrDroid hub में जाना है और यहाँ पे मिसलेनियस के अंदर जाना है। अब यहाँ पे जो स्पूफिंग वाला सेक्शन है इसके अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है सेलेक्ट करने के लिए दिया हुआ है JSON file को, तो इस पर सिंपली टैप करना है। एक बार में अगर टैप ना हो तो दोबारा टैप कर देना। तो जब टैप करोगे तो अंदर फाइल के लिए आएगा, तो यहाँ पे सिंपली जहाँ पे भी आप रखे हो उस फोल्डर में जाना और सिंपली इसको सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करते एक पॉपअप आएगा स्क्रीन पे रिस्टार्ट करने के लिए डिवाइस का, तो सिंपली इसको रिस्टार्ट कर देना। एंड जब डिवाइस आपका रिस्टार्ट हो जाएगा तो उसके बाद क्या है कि रिस्टार्ट होने के बाद जब अपना आप प्ले स्टोर देखोगे, एक तो यहाँ पे आपका ये अपडेट हो चुका होगा, यहाँ पे प्ले Integrity प्रोग्रेस जो है दिया है, तो ये आपका अपडेट हो जाएगा। बाकी प्ले स्टोर ओपन करोगे तो फिर भी यहाँ पे not certified दिखाएगा रिस्टार्ट करने के बाद भी। तो क्या करना है, सिंपली प्ले स्टोर के ऐप इन्फो में जाना है, यहाँ पे ऐप इन्फो में मोर में जाना और यहाँ पे जा करके जो स्टोरेज है इसको क्लियर कर देना है। स्टोरेज जब क्लियर हो जाएगा तो प्ले स्टोर एक बार ओपन करना और उसके बाद क्लियर कर देना रिसेंट से। फिर उसके बाद जब थोड़ी देर बाद ओपन करोगे तो प्ले स्टोर आपका यहाँ पे सर्टिफाइड हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है आपको सर्टिफाइड इसको कर लेना, ईजिली आप सर्टिफाइड कर पाओगे और बैंकिंग ऐप आराम से यूज़ कर पाओगे, सेफ्टी नेट पास रहेगा। तो इस तरीके से आपको प्ले स्टोर को सर्टिफाइड करना है। अब यहाँ पे कैमरे की बात करें तो कैमरा यहाँ पे लाइका वाला दिया गया है, हालांकि एट के का भी ऑप्शन है बट फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक आप रिकॉर्ड कर पाओगे, उसके आगे नहीं तो एट के सेलेक्ट ही मत करना। बाकी मोर में भी काफ़ी सारे ऑप्शन है जिनका यूज़ आप यहाँ पे कर पाओगे। अगर कैमरे की वर्जन की बात करें तो यहाँ पे जो वर्जन है इसका ये 4.9 है। एंड जी कैम यूज़ करते हो तो इंस्टॉल कर लेना, अच्छे से काम कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। एंड इसके अंदर में आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिल जाएगा। डी आर एम इन्फो की अगर बात करें तो वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट रहेगा, इसको लेके भी कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। और यहाँ पे जो गूगल फोटो उसकी अगर बात करें तो अनलिमिटेड स्टोरेज का सपोर्ट मिल जाएगा। वैसे यहाँ पे जो प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन है, जब रोम आप फ्लश करोगे तो इतने यहाँ पे मिलने वाले हैं। जी एप्स इंक्लूडेड के साथ में आता है रोम, लेकिन ये कुछ एप्लीकेशन है जो कि प्री इंस्टॉल्ड आपको इसके अंदर मिलने वाले फर्स्ट टाइम जब आप इंस्टॉल करोगे। एंड यहाँ पे कर्नल एस यू का भी सपोर्ट मिल जाता है, तो इसको लेके भी प्रॉब्लम फिलहाल नहीं है यहाँ पे। एंड ओके गूगल, इसका भी यूज़ आप कर पाओगे, तो असिस्टेंट भी यहाँ पे वर्किंग रहने वाला है। अब चलते हैं वॉलपेपर एंड स्टाइल की तरफ। तो इसके अंदर में यहाँ पे सिमिलर सेटिंग्स ही पूरी रहेगी, कलर्स का या फिर ये सारे जो ऑप्शंस हैं सेम है, यहाँ कोई दिक्कत नहीं है और इनमें आपको प्रॉब्लम बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता। थीम्ड आइकन वो आपको लॉन्चर में मिलेगा। लॉक्सिन के अंदर आते हो तो यहाँ पे भी सब कुछ सेम है। उसे वॉलपेपर जो मैं यूज़ कर रहा हूँ डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। मोर लॉक्सिन के अंदर भी ऑलवेज शो टाइम इन्फो मिलेगा जो कि काम कर रहा है। और कॉलिंग की बात करें तो कैरियर वीडियो कॉल का बग रहेगा, बाकी वाईफाई कॉलिंग अच्छे तरीके से काम कर रहा है। एंड प्रो, अगर बात करें प्रॉक्सिमिटी सेंसर के बारे में तो अच्छे तरीके से वर्किंग है। कॉल रिकॉर्डिंग भी वर्किंग है बट अलर्ट कर देता है। और ब्लूटूथ डिवाइस मीडिया कॉलिंग दोनों पे ही यूज़ कर पाओगे, दोनों पे अच्छे तरीके से जो है ये काम कर रहा है। और अब बात करें बैटरी को लेके तो टू आवर एटी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद नाइन्टी थ्री परसेंट मिला है। बैटरी यूजेस हालांकि उस टाइम ऐड नहीं होता, तो इसलिए डैशबोर्ड का आपको दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे कि टू आवर प्ले किया था। बाकी ऑफिशियल वाले में नाइन्टी वन परसेंट करीब सेम यूजेस पे मिला था, तो बैटरी उससे अच्छा है यहाँ पे। एंड अगर चार्जिंग को लेके बात करें तो सेवेंटी वन परसेंट चार्ज करने में यहाँ पे वन आवर का टाइम इसके अंदर लगा है। और बैटरी ड्रेन देखें तो सेवेंटी वन परसेंट नाइट में था और मॉर्निंग में सिक्सटी सिक्स परसेंट, तो करीब फाइव परसेंट के करीब का ड्रेन देखने को मिला है। बहुत ज़्यादा तो नहीं लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिला है। अब यहाँ पे अंतुतु स्कोर देखें तो eight lakh sixty two thousand four hundred seventy eight score मिला है। और सी पी यू थ्रोटल यहाँ पे नो थ्रोटलिंग है। और जिप स्कोर की बात करें तो मैक्स पे two lakh thirty six thousand है, एवरेज स्कोर two lakh thirty four thousand हमें यहाँ पे जो है देखने को ये स्कोर मिला है। एंड गीकबेंच सिक्स की अगर बात करें तो सिंगल स्कोर वन टू नाइन वन है, मल्टी स्कोर थ्री थ्री फोर सिक्स है। तो कुछ इस तरीके के सभी स्कोर जो है रहेंगे। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे CrDroid हब जो है यहाँ पे ऊपर मिल जाता है, जबकि ऑफिशियल में नीचे रहता है। और इसमें जो है वर्टिकली मिलता है पूरा सेटिंग, उसमें हॉरिजॉन्टली मिलता है। एंड यूज़र इंटरफेस के अंदर अम्बिन डिस्प्ले की सेटिंग्स रहेगी जो कि सारे ऑप्शंस काम कर रहे हैं। एंड यहीं पे स्मार्ट पिक्सल या फिर मोनेट की सेटिंग्स हो गया, navigation bar style, icon style, icon pack, ये सब आपको मिलेगा जो नॉर्मली ऑफिशियल में भी ये सारी चीज़ों के बारे में ऑलरेडी बताए हैं। फ्लोटिंग रोटेट बटन भी है।
स्टेटस बार के अंदर आपका क्लॉक एंड डेट की सेटिंग्स है, इसी में बैकग्राउंड के लिए मिल जाता है, चिप बैकग्राउंड क्लॉक के लिए, नेटवर्क ट्रैफिक हो गया या उससे रिलेटेड जो ऑप्शन आपको मिलते हैं, प्राइवेसी इंडिकेटर, ये सब आपको यहाँ पे मिलेगा। एंड लोगों के लिए मिल जाएगा, स्टेटस बार पैडिंग है, बैटरी स्टाइल है, इसमें हालांकि iOS 16 का बैटरी स्टाइल भी देखने को मिलता है। और नीचे आपको tap to sleep, brightness control, ये सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। क्विक सेटिंग्स के अंदर हेडर इमेज मिल जाएगा, बिल्कुल आप यहाँ से यूज़ कर पाओगे हेडर इमेज, कोई दिक्कत इसको लेके नहीं है। एंड डुअल टोन थीम भी है, ऑटोमेटिक ब्लूटूथ ऑन भी है, जो कि आप यहाँ पे अगर होल्ड करते हो तो जो पॉपअप सेटिंग्स ओपन होती है उसके साथ ही ब्लूटूथ को भी ये ऑन कर देता है। इस तरीके से ये वर्क करेगा। एंड ब्राइटनेस स्लाइडर की सेटिंग्स रहने वाली है, टाइल्स की सेटिंग्स मिल जाती है। एंड यहाँ पे स्प्लिट सेट भी दिया है लैंडस्केप मोड के लिए, जो कि ये काम करेगा। तो ये न्यू एक तरीके से फीचर है वैसे तो ये। एंड डाटा यूजेस भी आपको यहीं पे मिल जाता है। नोटिफिकेशन के अंदर नोटिफिकेशन से रिलेटेड सेटिंग्स भी सिमिलर ही है जैसे ऑफिशियल में मिला करती थी, डायनेमिक आइलैंड नोटिफिकेशन रहेगा। और साउंड के अंदर आपको अडेप्टिव प्लेबैक, स्क्रीनशॉट साउंड हो गया, वॉल्यूम पैनल ऑन लेफ्ट कर हो गए, तो ये सब ऑप्शन है। इनकॉल वाइब्रेशन भी है यहाँ पे, तो ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलेंगे साउंड में। लॉक्सिन के अंदर लॉक्सिन क्लॉक स्टाइल मिल जाएगा, वेदर की सेटिंग्स है। एंड यहाँ पे जेस्चर में आपको रिफल इफेक्ट है, जो कि फिंगरप्रिंट एनिमेशन को ऑफ कर पाओगे। नेविगेशन के अंदर यहाँ पे नेविगेशन बार है, पिक्सल एनिमेशन ऑन ऑफ कर पाओगे 2 बटन 3 बटन नेविगेशन के लिए। और यहाँ पे बटन में आने के बाद आपको जो है पावर मेन्यू की सेटिंग्स मिल जाती है, लॉन्ग प्रेस फॉर टॉर्च है एंड वॉल्यूम बटन से रिलेटेड ऑप्शन है। मिसलेनियस के अंदर जैसे कि यहाँ पे गेम स्पेस रहने वाला है, और बाहर में फिर आपको जैसे कि स्पूफ वाले जो ऑप्शन है यहाँ पे स्पूफिंग के, वो आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे गेमिंग के लिए भी दिया हुआ है, साथ ही साथ प्ले स्टोर के लिए, प्ले स्टोर वाला तो ऑलरेडी आपको बताया कैसे फिक्स करना है उसके बारे में बता ही दिया। अनलिमिटेड फोटो स्टोरेज है, नेटफ्लिक्स स्पूफ है, इग्नोर विंडो सिक्योर फ्लैग भी है, hide capture, hide screen capture status भी है, स्टोरेज रिस्ट्रिक्ट भी दिया हुआ है, no storage restrict, hide developer status है। एंड स्वाइप टू स्क्रीनशॉट यहाँ पे ये वाला दिया है, नॉर्मल वाला, टोगल वाला, क्योंकि ऑफिशियल में अभी लेटेस्ट में शायद दिया है ओल्ड वाला जिसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस रहते हैं। तो ये कुछ इस तरीके की सेटिंग्स रहेगी, तो सेटिंग्स आपको सिमिलर से मिलेगी। एंड नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर आते हो तो यहाँ पे जो है एपी बैंड जो है स्पीड एंड कैपेबिलिटी दिया है, इस तरीके का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है इसके अंदर, जिसमें 6 गीगाहर्ट्ज़ तक सेलेक्ट कर पाओगे। इंस्टेंट हॉटस्पॉट है इसके अंदर। एंड यहाँ पे कनेक्टेड डिवाइसेस के अंदर भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो वैसे तो कास्ट का यूज़ आप कर पाओगे। यहाँ पे ऐप्स के अंदर आते हो तो क्लोन्ड ऐप का सपोर्ट है, असिस्टेंट है जो कि काम कर रहा है। एंड लॉन्चर में आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का लॉन्चर मिलेगा, होम स्क्रीन की सेटिंग्स, आइकन के अंदर वैसे थीम्ड आइकन रहेगा, बाकी रिसेंट है। मिसलेनियस के अंदर टास्क बार भी मिल जाता है। तो ये सब कुछ आपको यहाँ पे लॉन्चर में मिलेगा। और अगर बात करें बैटरी के बारे में तो बैटरी के अंदर एडेप्टिव चार्जिंग, चार्जिंग कंट्रोल मिल जाता है, बैटरी इन्फॉर्मेशन रहेगी, तो ये सब आपको मिलेगा। यहाँ पे थर्मल प्रोफाइल है ही।
एंड साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आते हो तो यहाँ पे आपका जो है वाइब्रेशन एंड हैप्टिक है जो कि नॉर्मली रहेगा यहाँ पे। एंड बाकी के जो सेटिंग्स है नीचे मिल जाएंगे। डायरेक्ट साउंड भी दिया हुआ है जो कि अच्छे से काम कर रहा है। और डिस्प्ले के अंदर आपका यहाँ पे जो है एक्स्ट्रा डिम है, नाइट लाइट का सपोर्ट है, रोटेशन मोड मिल जाएगा, peak refresh rate, minimum refresh rate, ये ऑप्शन आपको इस तरीके का मिलेगा। और नीचे जितने भी ऑप्शन मिल रहे हैं सभी काम कर रहे हैं। पर एफ रिफ्रेश रेट हो गया, डीसी डिमिंग हो गया, हाई ब्राइटनेस मोड हो गया, इनका यूज़ कर पाओगे। तो ये भी सिमिलर सी सेटिंग्स ऑफिशियल की तरह रहेगा। एंड प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी की अगर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी की बात करें तो फिंगरप्रिंट और जो फेस अनलॉक है इसका रिस्पॉन्स दोनों का ही अच्छा मिल जाता है, तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है रिस्पॉन्स को लेकर के। मोर सिक्योरिटी के अंदर जाओगे तो आपको यहाँ पे ऐप लॉक भी मिलेगा। और ये रोम जो है बाय डिफॉल्ट इनक्रिप्टेड आता है, इनक्रिप्टेड जैसे कि इसको इंस्टॉल भी किया उसे तो मैं। एंड नीचे आने के बाद फिर यहाँ पे सिस्टम है जिसके अंदर जेस्चर में आपको नेविगेशन मोड मिलेगा। यहाँ पे पिल लेंथ, पिल रेडियस हो गया, बैक जेस्चर हाइट हो गया, back gesture animation, hold handle to search, ये सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, ईजिली आप यूज़ कर पाओगे। और बाहर फिर अपडेटर दिया हुआ है, यहाँ से अपडेटर आपको मिल जाएगा। तो ये कुछ सेटिंग्स जो है सिमिलर सी आपको मिल जाती हैं इसके अंदर में। बैटरी बैकअप जैसे कि इसके अंदर अच्छा रहा है। और अब बात करें गेम स्पेस की सेटिंग्स के बारे में, यहाँ पे इंटरफेस तो सिमिलर इंटरफेस बिल्कुल है जैसे ऑफिशियल में मिलता है उसी तरीके से है, तो इनमें ऐसा कुछ चेंज नहीं है। एंड ग्राफिक स्मूथ पे एक्सट्रीम तक ही मिलता है, तो या फिर स्पूफ वाला जो गेमिंग का दिया है जेसन फाइल अगर यूज़ करोगे तब अनलॉक हो जाएगा यहाँ पे, बाकी बाय डिफॉल्ट अनलॉक नहीं मिलता एक्सट्रीम प्लस, वो आपको करना पड़ेगा। एंड यहाँ पे जो है स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे मैं यहाँ पे खेल रहा हूँ, तो गेमिंग को लेके अगर मैं बात करूँ तो गेमिंग परफॉर्मेंस भी जो है इसके अंदर थोड़ी सी मुझे ज़्यादा अच्छी लगी है। तो परफॉर्मेंस के मामले में अगर आप यहाँ पे यूज़ करते हो या फिर एनिमेशन भी देखोगे तो इसका इंप्रूव है। हालांकि ऑफिशियल वाले का अभी अगर बात करूँ, पहले की मैं बात कर रहा हूँ, अभी लेटेस्ट ऑफिशियल वाला अभी मैं यूज़ नहीं किया, अगर आप कहोगे तो उसका भी रिव्यू जो है कर दूंगा कुछ अपडेट के बाद, या फिर आप जब कहो चेक करूंगा उसको तो उसका भी रिव्यू कर दूंगा। तो ये जो है अनऑफिशियल है, बट ऑफिशियल का भी जैसे कि अपडेट आ रहा है उसका भी रिव्यू किए हुए कई मंथ हो चुके हैं, तो अगर आप कहोगे तो उसका भी रिव्यू कर दूंगा। फिलहाल ये अनऑफिशियल वाले में फिलहाल मुझे परफॉर्मेंस और एनिमेशन भी अच्छा है और साथ साथ जो बैटरी बैकअप है वो भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा देखने को मिल जा रहा है। तो ये जो है आपको तीनों चीज़ें अच्छी मिल जाएंगी। बाकी कस्टमाइजेशन या सेटिंग्स अगर आप देखते हो तो जैसे ऑफिशियल में था उसी तरीके से सिमिलर सी सेटिंग्स मिल जाएगी। हाँ, इसके अंदर जो CrDroid हब है वो थोड़ा वर्टिकल स्टाइल में पूरा आपको जो है देखने को मिलता है इसका कस्टमाइजेशन, और थोड़ा सा मुझे मेरे हिसाब से ज़्यादा कस्टमाइजेशन आपको ऑफिशियल वाले में देखने को मिल जाएगा, हॉरिजॉन्टल स्टाइल में उसमें मिल जाता है और उसमें थोड़ा सा मुझे जो है थोड़ा सा ज़्यादा मेरे हिसाब से कस्टमाइजेशन उसके अंदर देखने को मिलेगा। तो ये इस तरीके का जो है पूरा रोम था। बाकी आपका कोई सवाल है तो क्वेश्चन आप पूछ सकते हो। एंड वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.